Hello guys, welcome back to my YouTube channel Associate Learning. जैसा कि आप सबको पता है, हम bed entrance exam 2022 के लिए क्वेश्चन की सीरीज़ लेकर आए हैं और ये सीरीज़ लगातार जारी है। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर के अभी सारी वीडियोस देख सकते हैं। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम एक नई वीडियो लेकर के आए हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आमलक का तद्भव शब्द है। ऑप्शन ए आदर्शिका, ऑप्शन बी आम्र, ऑप्शन सी आपाक या ऑप्शन डी आंवला। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आंवला। आंवला आमलक का तद्भव रूप होता है। आमलक क्या है? आमलक तत्सम रूप है, एक तत्सम रूप है, जबकि जो आंवला है वो क्या है? एक तद्भव रूप हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, तिनका का तत्सम शब्द है। ऑप्शन ए तृण, ऑप्शन बी तिक्त, ऑप्शन सी ताम्र या ऑप्शन डी त्वरित। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तृण। तृण का मतलब क्या होता है? तिनका होता है। तिनका, तिनका जो है ये तद्भव रूप है, जबकि तृण जो है ये एक तत्सम रूप है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, तकदीर शब्द है। ऑप्शन ए तत्सम, ऑप्शन बी फारसी, ऑप्शन सी तद्भव या ऑप्शन डी अरबी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अरबी। अरबी भाषा से ये शब्द आया है और जो शब्द किसी अन्य भाषा से आते हैं उन्हें विदेशज शब्द कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें कहते हैं। ऑप्शन ए अव्यय, ऑप्शन बी वचन, ऑप्शन सी क्रिया या ऑप्शन डी लिंग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अव्यय। अव्यय वे शब्द होते हैं जिनमें किसी भी तरह का परिवर्तन नहीं होता है। इन्हें एक नाम, एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, उसे हम कहते हैं अविकारी शब्द। अव्यय को अविकारी शब्द भी कहा जाता है। ऐसे शब्द जिनमें विकार उत्पन्न ना हो उनको क्या कहते हैं? अविकारी। और जिनमें विकार उत्पन्न हो जाता है उसे हम कहते हैं विकारी शब्द। तो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण, ये चार जो होते हैं ये क्या होते हैं? ये विकारी शब्द होते हैं। लेकिन क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मयादि बोधक ये क्या होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। इनमें लिंग, वचन, इन सब का प्रभाव नहीं पड़ता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अव्यय। वे शब्द जो सदैव समान रहते हैं, जिनमें कोई बदलाव नहीं होता, वो कौन होते हैं? अव्यय होते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा वाक्य सही है? ऑप्शन ए यह खेल का मैदान है, ऑप्शन बी क्या पंकज अच्छा गायक है, ऑप्शन सी, मैं सफ़ेद कमीज पहनता नहीं हूँ। ऑप्शन डी, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े। हम एक एक करके इसको चेक कर सकते हैं। ऑप्शन ए की अगर हम बात करें तो यह खेल का मैदान है, यह बात सीधी सीधी बात कही जा रही है, इसमें कोई भी प्रश्न पूछा नहीं जा रहा है, तो ये तो ऑप्शन गलत हो जाएगा। ऑप्शन बी की अगर बात करें तो क्या पंकज अच्छा गायक है, यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगा है, तो ये भी क्वेश्चन गलत हो जाता है। और अगला ऑप्शन की अगर बात करें, ऑप्शन सी, मैं सफ़ेद कमीज पहनता नहीं हूँ, इसमें ये जो नहीं है इसका क्रम सही नहीं है, ये कमीज नहीं पहनता हूँ होना चाहिए, इसलिए ये भी गलत हो जाता है। और दूसरी चीज़, इसमें पूर्ण विराम नहीं लगा हुआ है, इसलिए भी ये गलत हो जाता है। अगला ऑप्शन है, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, तो यही करेक्ट आंसर इसका हो जाता है। जब तीन गलत हो गए तो अगला ही चौथा ही सही हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कौन सा है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े। अगला क्वेश्चन है, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन ए उपकार, ऑप्शन बी लाभदायक, ऑप्शन सी अपनापन, ऑप्शन डी समझदार। उपसर्ग क्या होते हैं? जो किसी शब्द के आगे लगते हैं। उपसर्ग शब्द के आगे लगते हैं और प्रत्यय वो होते हैं जो शब्द के पीछे लगते हैं। तो उप और कार, उपकार में अगर हम देखें तो उप जो है वो क्या है, एक उपसर्ग है, और कार जो है वो क्या है, मूल शब्द है। हम देखें दूसरे में तो यहाँ पर लाभ जो है ये मूल शब्द है और दायक क्या है, इसके ऊपर प्रत्यय लगा हुआ है। अपनापन में देखें तो अपना क्या है, मूल शब्द है, और पन क्या है, एक प्रत्यय जुड़ा हुआ है। समझ जो है वो मूल शब्द है और दार क्या है, ये एक प्रत्यय जुड़ा हुआ है। तो बाकी तीन में प्रत्यय जुड़े हुए हैं, तो उपसर्ग किसमें लगा हुआ है, ऑप्शन ए उपकार में। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन ए उपकार। अगला क्वेश्चन है, इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है? ऑप्शन ए इंद्रजीत, ऑप्शन बी इष्ट, ऑप्शन सी इंद्रियजीत या ऑप्शन डी इप्सित। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इंद्रिय जीत। इंद्रिय जीत मतलब जो इसने इंद्रियों को जीत लिया हो, इंद्रिय जीत होता है, और जो इंद्र को जीतता है उसके लिए इंद्रजीत शब्द का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो दोनों में डिफरेंस है। इंद्रजीत मतलब इंद्र को जीतने वाला और इंद्रिय जीत मीन्स इंद्रियों को जीतने वाला। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वकील शब्द किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन ए फारसी, ऑप्शन बी अरबी, ऑप्शन सी तुर्की या ऑप्शन डी पुर्तगाली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अरबी। ये अरबी भाषा का शब्द है। वकील किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का शब्द है। जो भी शब्द किसी अन्य भाषा से हिंदी भाषा में आए हैं उन शब्दों को किस श्रेणी में रखा जाता है? उन शब्दों को विदेशज शब्दों की श्रेणी में रखा जाता है।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी अरबी। वकील अरबी भाषा का शब्द है। अगला क्वेश्चन क्या हो जाएगा? महिमा शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन ए हिमा, ऑप्शन बी माँ, ऑप्शन सी आ या ऑप्शन डी इमा। तो इसका जो मूल शब्द है वो क्या है? महा। महा में जब इमा जुड़ता है तो क्या बन जाता है? महिमा बन जाता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इमा। इमा जो है वो जुड़ता है किसमें? महा में जुड़ता है और महा में इमा जुड़ करके क्या बना देता है? महिमा शब्द बना देता है। अगला क्वेश्चन है, आड़े हाथों लेना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन ए विपत्ति आना, ऑप्शन बी खरी खोटी सुनाना, ऑप्शन सी कर्तव्य पूरा करना या ऑप्शन डी आलोचना करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी खरी खोटी सुनाना। किसी को आड़े हाथों लेने का मतलब होता है खरी खोटी सुनाना। जैसे कहा जाता है ना, आज मैंने उसे आड़े हाथों ले लिया, आज मैंने उसे बहुत सुनाया। तो इस तरीके से इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी खरी खोटी सुनाना। तो आड़े हाथों लेने का अर्थ क्या है? खरी खोटी सुनाना। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।